9.3 डॉक्टर रमं सिंग्स ने भूपेश बखेल की सरकार की कार प्रनाली पर निश्वना सादा है उन्होंने चैसर का जनता रूपी दुर्गा की शक्ती मरदन करती है रमंसिंग से खास बाशित की है हमारे समवधाता आशी इश्तिवारी ने नई चुनौतियां भी बीजेपी के सामने हैं नई कारेकारणी के सामने हैं किस तरीके से पार्टी उन चुनौतियां के सामने करने के लिए आज कटी बद्धू पहले कारस्भी है और पहले कारस्भी जिन बुद्दू पहं हम जारहे है एक राजितिक प्राश्टाव क्रिस्पे प्राश्टाव हो आहले और राजितिक बस्ताओं में सरकार की अस्फलता और उसके साथ इसाथ प्रदार मंतीजी के नेतरित में जो छो साल से उपर जो सरकार हो शुकी है उन्होंने जो अमूल चुल परिवर्तन लाया देश में शत्तिल गर्ड में उसके लिए और सबसे बड़ी बात जो कुरोना काल में जो बीस लाग करोड का प्रेकेज दिया है दुनिया में कहीं ये प्रेकेज ने दिया गया अकिला हिंदुस्तान ने दिया बीस लाग करोड का एक लाग सत्तर हजार करोड का किसान गल्याणियों के साथ साथ प्रेकेज दिया गया तो ये अभूदपूर कदम उठाया है कोर किया जूट बोला और ये राजितिक पस्ताओं में सारे विशे आएंगे तो बात करने का फुरसाद में कलेक्टर को निडेश रहता है ना जाएं तो इस प्रकार ये सत्ता का मद में चूर हो गया है और ये नौरातरी में हम याद करते हैं कि यह इसी रावणी प्रोड़ी नह चलती है अब बीजेपी क्या सड़कों कर जादा मुस्कैदी से नज़र आएगी सरकार की नीतियों के विरूद में बिल्कुल वक्त आगिया है शंगर्स आने वाले सबब में सड़कों पे भी होगा है ये थी पूरू की डॉक्टर रमन सिंग और जिस तरीके से उन्होंने स सरकार को रामन प्रवित्ती वाली सरकार करार दिया है अलाकि उनकी दलील इस तरीके से है कि सांसद आमरण अंशन पर वैटता है और सरकार की तब से इसकी सुनवाई नहीं होती है अलाकि ये राजजनतिक बयान के तोर पर डॉक्टर रमन सिंग के इस बयान को देखा दाना चाहिए लेकिन यह पहे है कि नहीं कारेकार्णी के गठन के बाद प्रदेश कारेशन समेटी की जिसकर की ने शुरू की है और बीज़ेपी की उन नीतियों पर सरकार के विरोध में एक प्रोलोजी को उठाते हूं बीज़ेपी बात कर रही है इस साहएं किना बड़े दिलो